हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR Study में। मैं rajkumar आपकी क्लास 9th की mathematics के साथ। बहुत से बच्चे काफ़ी देर से वेट कर रहे हैं, बहुत से बच्चे कमेंट भी कर रहे हैं। आ, कुछ कमेंट मुझे दिख भी रहे हैं, कुछ छुप भी रहे हैं, जैसे कि रमेश बाधिया जी जुड़ चुके हैं, सोनू एसपी पटेल, कमलेश मेवादा और चिराग और मिस्टर निखिल कुमार और देसी म्यूजिक अड्डा, विनय यादव, आदित्य यदुवंशी, आशीष कुमार, प्रियंका कुमारी, मोनिका और जूही प्रजापति, नाजिया बानो और कौन है भैया, रामू काका, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड, मनोज सिंह और एजुकेशन गेमिंग, आ, और कौन जुड़ा है भाई, दर्शन हजारी, संजू देवी और भी तमाम छात्र जुड़ चुके हैं। तो इन सैकड़ों छात्रों की मांग पर इनकी क्लास को स्टार्ट किया जाता है। चलिए, सभी नए साथी चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे। डेली क्लास का टाइम है शाम को सात बजे से। टारगेट हंड्रेड प्लस लाइव है, इसे भूलना नहीं, हंड्रेड प्लस बनाए रखना क्लास में, जिससे क्लास बड़ी चल सके। तो बच्चों, कल की क्लास में हमने पढ़ लिया था एक्सरसाइज वन पॉइंट टू तक। आज हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री, ठीक है, वन पॉइंट थ्री पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ये बताओ कि किसके किसके पास किताब है। सभी बच्चे बोलो यस यस यस। क्या आपके पास एनसीईआरटी बुक है? अगर है तो बहुत अच्छी बात है, किताब खोल लो। कह रहा है तीसरे में कि हम जानते हैं, क्या जानते हैं हम? हम जो जानते हैं उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो बुकिया में दिया हमें इससे मतलब है। एक बटा सात बराबर, अरे ये सात है गधों, लिख लो, लिखो लिखो लिखो। आ, ये इतना दिया है, ठीक है, ये इतना होता है, आप भाग करके देख लो, इतना होता है। आगे क्या कह रहा है सुनो, कह रहा है कि हम जानते हैं one upon seven equal zero point one four two eight five seven, इसके पूरे पर क्या है, बार है। वास्तव में लंबा भाग किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि, वास्तव में लंबा भाग किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि टू अपान सेवन और इसमें क्या है भैया थ्री अपान सेवन और four upon seven, five upon seven, ये ढेर सारे नंबर दिए गए हैं। कह रहा कि इनका दशमलव प्रसार क्या है, यदि हाँ तो वो कैसे। एक बार क्वेश्चन पढ़ो, एनसीईआरटी बुक है, कक्षा नौ की ganit है, क्वेश्चन नंबर तीन है, प्रश्नावली वन पॉइंट थ्री है। तो बच्चा क्या कह रहा है जो उसको हम लोग को गौर से समझना है। कह रहा है कि एक बटा सात जो है वो इतने के बराबर होता है, ये सही है। तो इसी आधार पे, इसी तर्ज पर आप इनको, मैंने दो ही अभी लिखा है, अभी और भी लिखेंगे।
इनको बिना लंबी भाग किए, इनको बिना लंबी भाग किए आप हल करो और हल करके दशमलव प्रसार करके ये बताओ कि इनका जो दशमलव प्रसार है वो क्या है, किस प्रकार का है। हाँ, और अगर हाँ आप कर सकते हो तो वो कैसे करोगे ये बताना है। तो देखो इनको मुख्य रूप से सिर्फ इनकी क्या बताना है बच्चा, ट्रिक बताना है, ठीक है। तो समझो टू अपान सेवन इनका पहला नंबर है, तो बच्चा इसे हम लिख सकते हैं बाबू two into one upon seven लिख सकते हैं ना। तो दो तो वैसे ही रहेगा, सेवन की जगह पे हम zero point one four two eight five seven लिख देंगे, ठीक है। इसमें हमें दो का गुणा कर लेना, बाकी कुछ नहीं करना है। तो दो सते चौदह का चार हासिल एक, दो पंचे दस एक ग्यारह हासिल एक, दो अठे सोलह एक सत्रह एक सात हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, और दो चौका आठ, दो एक कम दो। तो भैया हो बाबू हो ये आपका इतना आ जाएगा। अब बताओ इसका दशमलव प्रसार क्या है मिस्टर वंदना पलक मौर्य जी बताइए, ये समझ में आया? तो इसका दशमलव प्रसार क्या है? अभी मैंने पहली क्लास में इंट्रोडक्शन में बहुत अच्छे से बताया था। ये नॉन टर्मिनेटिंग है बट रिपीटिंग है, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, यही ना। चलो ये आपके सामने आ गया। तो इसी तरह से प्यारे साथियों इसको भी आप कर लोगे, क्योंकि इसको हम लिख सकते हैं three into one upon seven equal three into one upon seven का जो वैल्यू है उसको लाके इसमें पुट करोगे, यानी one four two eight five seven जो भी दिया गया है इसको तीन से गुणा करोगे, जो आएगा वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना बच्चों, कर लोगे ना भैया, कर लोगे ना बाबू, अब कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से तुम इसमें जो दिया है चार बटा सात, पाँच बटा सात, छः बटा सात सब कर लेना। तीन का इसमें गुणा कर दो तो तीन सते इक्कीस हासिल आया दो, इधर दिख रहा है ना, तीन सते इक्कीस हाँ का एक हासिल दो, तीन पचे पंद्रह, दो सत्रह का सात हासिल आया एक, और तीन अठे चौबीस, एक पच्चीस का पाँच हासिल आया दो, तीन दूना छः दो आठ, और तीन चौक बारह का दो हासिल एक, तीन एक कम तीन एक चार। तो इस तरह से हो जाएगा प्यारे बच्चों ये आपका zero point four two eight five seven one है ना। इसके ऊपर बार लगा दो, ये नीचे वाली लाठी लगाओ या ना लगाओ। ममता तिवारी जी कमेंट आ रहा आपका, जसविंदर सिंह, पुष्पा, अमित, रामू, सीलू, दर्शन, हंसराज वर्मा, कमलेश, श्रुति, सूरज, पिंकी, सबका कमेंट आ रहा है।
ये मल्टीपल सही सही करना, ऐसा नहीं कि गुणा ना कर पाओ तुम, फिर तो सब गड़बड़ा ही जाएगा मामला, सब खिचड़ी हो जाएगा। हाँ गुणा कर लेना सही सही। हाँ चलें आगे बढ़ें। चलो तो ये आपका हो गया। इस तरह से बच्चों आप मुझे ये बताओ, जैसे मैंने अभी बताया, क्या आप फोर बाई सेवन कर लोगे कि नहीं? सभी बोलो यस या नो, जल्दी बताओ, यस या नो, कर लोगे कि नहीं? हाँ कर लोगे ना भैया? जल्दी बोलो यस। देखिए एक बात बहुत ही ध्यान से समझिए बच्चों, आपको सिर्फ यहाँ से तरीका सीखना है, ये नहीं कि गुरुजी हमारे में तो दो बटा तीन दिया है, आप यहाँ दो बटा पाँच का है बताओ था। अरे गधों, तरीका सीख लो, क्योंकि दुनिया में ना बहुत सारे सवाल हैं। अरे वैसे जान लो, जैसे बाइक देखे हो, मोटरसाइकिल, अरे भाई होती नहीं है अपाची वगैरह, एक्टिवा वगैरह, या फिर हीरो होंडा, सुपर स्प्लेंडर, बहुत सारी बाइक है। अगर तुम एक बाइक चलाना सीख जाओ तो सब चला लेते हो कि नहीं? बताओ, सभी बोलो, ईमानदारी से बोलना। अगर कोई बंदा एक गाड़ी चलाना जानता है दुई चक्का में, तो वो सारी दुई चक्का चला लेता है ना। ऐसा तो नहीं कि भाई हमारे टी वी एस स्पोर्ट है तो हम हीरो होंडा नहीं चला पाएंगे, हाँ चला लेता है ना। तो उसी तरह से ये सवाल वो हैं, अगर तुम एक सीख गए तो तुम सब कर ले जाओगे। समझ में आया ना? आया ना समझ में? तो बस इतना ही मान के चलो कि ये क्या है, एक मोटरसाइकिल है जिसे तुम चलाना सीख गए एक ना, तो तुम सब चला लोगे, बस वैसे ही। और हाँ, जो अलग तरह के हैं वो मान लो क्या है, स्विफ्ट डिजायर है और आपकी सफारी, फॉर्चूनर, अलग अलग गाड़ियां हैं भाई, तो उनके लिए आपको अलग से सीखना पड़ेगा, क्योंकि चार चक्का कहानी अलग है। तो उस तरह से जो अगला क्वेश्चन है वो मान लो चलो चार चक्का में, दो चक्का में नहीं है। सर लाइव में घात लड़का घात जा रहा है, ही भाई क्या बोल रहा है, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा तुम्हारी बात। चांदनी कुमारी जी कमेंट आ रहा है, टेक ज्ञान, ठीक है बेटा, देखो पढ़ लो तो अच्छी बात है। अब अगला क्वेश्चन पढ़ो, कोई क्या लिखा है अगला क्वेश्चन नंबर तीसरा। अरे ये तो दूसरा था जो मैं बताया, अब तीसरा आया, अब तीसरा आया, अब तक दूसरा था। तो बच्चों एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर तीसरा पढ़ो सभी जल्दी से। ये बताओ हमारी आवाज़ कुछ ज़्यादा चैला फार निकल रही का, मतलब रेड लाइन क्लास कर रही है मेरी जो आवाज़ है। हाँ देखो समझो, तीसरा कह रहा है कि निम्नांकित को या निम्नलिखित को P अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए। क्या करना है बच्चों, इन्हें P अपान क्यू के रूप में व्यक्त करना है। अच्छा एक बात बताओ ईमानदारी से, क्या ये किताब तुम्हारी सवाल, मतलब ये सवाल तुम्हारी किताब में है? बोलो यस। है किनके किनके किताब में है बोलो।
सबकी किताब में होगा। देखो प्रश्नावली बदल सकती है लेकिन सवाल नहीं बदलेगा, एक्सरसाइज बदल सकती है लेकिन सवाल नहीं बदलेगा, सवाल वही होगा, टॉपिक वही होगा, सब वही होगा। हाँ, हो सकता है इसमें 0.6 है, तुम्हारे में 4 हो या 2 हो, ये हो सकता है क्योंकि अलग अलग राइटर में गिनती बदल सकती है, लेकिन टॉपिक और कॉन्सेप्ट वही होगा। ठीक है। रिया पटेल आ रहा है भैया, आ रहा है। कमल, मनोज, बहुत अच्छे, सबके में है। चलो बच्चे ठीक है। तो साथियों क्या करना है, इसे कह रहा है इसे पी अपान क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां पी और क्यू दोनों पूर्णांक हैं, both are integers, but Q does not equal zero. अरे वही परिमेय संख्या की कहानी बताया, और क्या है, रेशनल नंबर की कहानी बताया है। तो बच्चों क्या करोगे आप, इसकी हकीकत जानते हो ना, इससे परिचित हो ना। जैसे तुम्हारे बगल का एक लड़का है और बड़ा ही लौखा टाइप का है, अब मान लो उसकी कहीं से शादी तय हो रही है, भाई उसके जो बरदेखा लोग आ रहे हैं, मतलब आपकी भाभी के गांव से, हाँ, अगर आपको मिल गए रास्ते में और पूछने लगे भैया बताओ फलनवा का लड़का कैसे है, इसकी क्या रूपरेखा है, हाँ, तो तुम उसकी सारी कहानी बता सकते हो ना उनसे, क्योंकि जानते हो ना उनके बारे में अंदरूनी बात, भले दूर वाले नहीं जानते लेकिन तुम तो जानते हो ना। तो वैसे इनके बारे में आप लोग जानते हो, क्या जानते हो, ये जानते हो, मैंने पढ़ाया है अभी तक कि इसका मतलब ये है, ये है, ये ये आपस में बहुत कुछ समेट के बैठा है, समझ रहे हो ना। चलो तो ये इसका मतलब है, जो इतना लंबा ये गया, ये इसी में समेट के बैठा था। जैसे कोबरा सांप देखे हो, लपट के बैठ जाता है, लगता बहुत छोटा है, जब खुलता है पूरा ना ऐसे करके ना, तब लगता है कि अरे ये तो इतना बड़ा है, माई रे माई। देखो समझो, तो इसी तरह से इसका मतलब अगर ये इतना बड़ा हो गया तो भैया अब इसको मान लेते हैं हम, क्या मानते हैं, माना यक्स बराबर, चाहे यक्स के बराबर मान लो या वाई के बराबर मान लो, किसी एक, एक चर पद के बराबर हम इसे मान लेते हैं, ये हमारी मजबूरी है मानना। उसके बाद फिर क्या करते हैं बच्चों, हमें यहाँ से यक्स का वैल्यू फाइंड करना है। अब अगर यहाँ पर एक अंक पर बार लगा है, एक अंक पर ना, तो हम क्या करेंगे, इसमें दोनों तरफ 10 से गुणा करेंगे। अगर दो अंक पर बार लगा है तो दोनों तरफ 20 से नहीं करेंगे गधों, 100 से करेंगे। अगर तीन अंक पर बार लगा है तो 1000 से गुणा करेंगे, याद रखना। बोलो आया समझ में? अगर एक अंक पर बार लगा है तो 10 से गुणा करोगे, दो अंक पर लगा है तो 100 से, तीन अंक पर लगा है तो 1000 से। इस चीज को याद रखना। अवधेश अकेला, भाई अकेले कहाँ हो गए तुम, कहाँ गई तुम्हारी मैडम? हम्म, गई, निकल गई का? देखो समझो, जाने दो, छोड़ो। अब इसमें दोनों तरफ क्या करेंगे, लिखो समीकरण एक में, समीकरण एक में दोनों पक्षों में या फिर दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें multiplying by ten in both side, English medium वाले लिख लें multiplying by ten in both sides, ठीक है। आ, इतना सब कुछ ठीक है तो भैया थोड़ा सा रुक जा बाबू, बहुत ज़्यादा हम इसको गड़बड़वा दिए थे। चलो समझ गए ना बच्चों। अब क्या करोगे, दस से गुणा कर दो, रोका किसने है, चलो दस से गुणा करोगे बच्चों तो ये हो जाएगा दस यक्स, ये एक अंक दशमलव इधर खिसक जाएगा तो भैया ये छः दशमलव छः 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 हो जाएगा ये। हाँ समीकरण दो बन गया। तो बच्चों इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड दो इक्वेशन बन गए। अब क्या करोगे, अब नीचे लिखो, क्या लिखोगे, हाँ तुम बंद हो जा, बंद हो जा। नीचे लिखो समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर, समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर, चलो घटा लो, घटा लोगे ना। प्रीति तिवारी पहले जो हो रहा है उसको करने दो भैया। हम्म लिखो समीकरण दो माइनस समीकरण एक। तो भैया हो समीकरण दो से समीकरण एक हम घटाएंगे तो अगर डायरेक्ट लिख देंगे तो तुम कहोगे मुझे समझ में आया नहीं, इसलिए मुझे पूरी कहानी एक्सप्लेन करनी पड़ेगी, तो हम ऊपर मिटा के लिखेंगे, ठीक है। तो चलो यहाँ से ऊपर चलते हैं, ऊपर मतलब बोर्ड में, ऊपर एकदम नहीं <clears throat> समझो। तो यहाँ पे जगह है लेकिन थोड़ा सा कम है, सकेते में समधियान हो जाएगा इसे बोलते हैं। चलो लिख लेता हूँ। तो समीकरण दो दस यक्स है बराबर छः दशमलव छः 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 मतलब सिक्स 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 सिक्स, ज़्यादा बार ना बोलो नहीं इसका मतलब कुछ और निकलने लगेगा। चलो तो ऊपर अब हम लिख रहे हैं, अगर नहीं लिख पाए थे तो आप वीडियो को थोड़ा बैक करके लिखो। मुकेश शर्मा कुछ बुझा रहा बचवा? हम्म दिमाग में घुस रहा है थोड़ा थोड़ा कि नहीं आ रहा समझ में ना? ये समीकरण दो था, समीकरण एक क्या आया था? अरे हमें याद है, जाने दो, ये आया था, ये समीकरण एक था ना। हमें क्या करना भैया, इनको दोनों को घटाना है। तो बाबू घटाना तो तुम पहले से सीखे हो कक्षा छः में, पाँच में, चार में, हाँ इतना तो गधा हो नहीं कि नहीं सीखे हो। ये घटाओगे नौ एक्स आएगा। इधर देखो बच्चों दशमलव के इधर बाईं साइड केवल छः आएगा, इधर सब छः छः है तो ये क्या हो जाएगा? ये सब सुनना हो जाएगा बच्चा लास्ट तक। क्या हो जाएगा? सुनना हो जाएगा। हर्षित पालीवार, हर्षित पालीवार जी कुछ समझ में आ रहा है? देखो बच्चा वीडियो बैक करके लिखते जाओ, एक काम किया करो, जब स्क्रीन पे हम पूरा लिख दें और हट जाते हैं सामने से, देखो हम हटते रहते हैं बीच बीच में, छुपते रहते हैं कि जिससे तुम्हें स्क्रीन पूरा दिखाई पड़े, तो तुम स्क्रीन शॉट ले लिया करो फटाफट झट से। हाँ जैसे बिल्ली देखे हो घर में कहीं दूध रख दो भूले से लपक लेती है, वैसे लपक लिया करो तुम लोग। चलो देखो अब इस धर के जीरो से कोई मतलब है नहीं, तो भैया ये यक्स बराबर हो जाएगा छः बटा नौ। अब तुम इसे काट दो तीन से, तो ये आंसर होएगा बस। सबको समझ में आया ना? प्रीति तिवारी, बहुत अच्छा प्रीति जी, बहुत बहुत बधाई हो आपको कि आपने हंड्रेड में से एटी नाइन मार्क्स हासिल किए हैं। तो सेकंड सेमेस्टर में भी आप अच्छा करें। आ, लेकिन ये सरकार का जो गड़बड़ रूल चल रहा है, मुझे इसमें कुछ समझ में नहीं आता पढ़ाने का मैं क्या पढ़ाऊँ, कौन सा सेमेस्टर पढ़ाऊँ, ना किसी एग्ज़ाम का पता आता है, ना ये पता है कौन सा परीक्षा होगा, कौन सा प्रमोट होगा, तो इसमें क्या किया जाए। हो गया, छाप लिए। चलो अगला क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला थोड़ा अलग सा है, अलग सा है ना, देखो समझो, इतने बड़े बड़े लोग नाइन क्लास में पढ़ते हो, क्यों तुम्हें दिख रहे हैं कहा कि इतने बड़े हैं? हाँ ये बताओ दूसरा कौन कौन कर लेगा, ईमानदारी से बताना, झूठ ही नहीं बोलना। दूसरा पार्ट कौन कौन कर लेगा? मैं बहुत तेज चिल्ला रहा हूँ का? हाँ नर्री फाड़ के चिल्ला रहा हूँ का मैं? अब थोड़ा धीरे बोलूँगा क्योंकि मुझे लग रहा है रेड लाइन क्रॉस कर रही साउंड की। मैथ भाई करण कुमार, बहुत अच्छे बच्चे हो तुम तो, एकदम टॉपर हो। चलो बहुत तेज गर्मी है, है ना? सेकंड पार्ट देखो बच्चा, देखो देखो मुझे पता है तुम कितना कर लोगे, ये थोड़ा अलग है। सेवन पे बार है इसमें, हम्म बार का मतलब ये खोपड़ी का बार नहीं, मैथमेटिकल वर्ड है वो, ठीक है। चलिए तो एक बार सभी साथी फटाफट क्लास को शेयर कर दीजिए फिर से, जो नहीं करे थे, जो अभी नए नए आए हैं, निवेदन है उनसे, और सेशन को लाइक कर दिए तुरंत, और नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपकी जिम्मेदारी है, इतनी जिम्मेदारी आप समझिए। हाँ करना चाहिए ना भाई, ईमानदारी से दिल से पूछो, करना चाहिए ना। चलो इतना करो, उसके बाद आगे बात करते हैं। चलो जल्दी करो।
साथियों हम सबको पता है, क्या पता है? अरे जो पढ़े हैं उनको पता है, जो नहीं पढ़े कभी उनको क्या पता है? कुछ नहीं पता है। देखो हमें ये पता है कि इस पे सेवन पे बार लगा है, तो इसका मतलब ये हुआ ये zero point four seven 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 ऐसे ऐसे ये वन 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 है, इसका यही मतलब है ना। अगर ये बार का चिन्ह फोर पे भी होता तो ये four seven four seven four seven जाता, इसका यही मतलब है, इतना ही मतलब है ना। अब देखो समझो तो बच्चों प्यारे साथियों, इसको हम मान लेंगे, माना यक्स बराबर zero point four seven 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 dot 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 dash, ये equation number first. You understand? समझ में आया ना बच्चा? हाँ, कुछ बुझा उझा रहा है थोड़ा बहुत इतना उतना, चलो बुझाएगा, सब बुझाएगा। ये मैंने क्या किया, मान लिया। अब ये बताओ मुझे, इसमें गुणवा किससे करोगे? दस से करोगे, सौ से करोगे, हजार से करोगे? सभी बताओ। एक एक बच्चा बताएगा नहीं, हम बहुत तेज से फेंक के मारेंगे, नपुना घुस जाएगा। चलो बताओ। हाँ बेटा, एक के बार सब्सक्राइब होता है, बार बार सब्सक्राइब नहीं होता है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा, दोबारा नहीं करना। किससे गुणा करेंगे मैंने पूछा है, अब तुम बोल काहे नहीं रहे हो? हम्म, अभी तक मार टपर टपर कर रहे थे। मुस्कान दस बता रही, अननोन प्लेयर। बेटा तुम आ कहाँ से गए ये बताओ। मोहन लाल अवधेश, ठीक है, चलो दस से ही करेंगे। देखो बच्चा, जितने गिनती पे बार लगा रहेगा तुम उतने से ही गुणा करोगे, मतलब उतने जीरो लगा के एक के साथ में। अगर एक गिनती पर बार है तो दस से, दो गिनती पर बार लगा है तो सौ से, तीन पे लगा है तो हजार से। अतुल गेमिंग, सुरेंद्र सिंह, अवधेश अकेला, तेज सिंह, ठीक है बच्चा, बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो बच्चों क्या करेंगे इसमें, अब हम इसमें हम दस से दोनों तरफ गुणा करेंगे। आप लिख लो, समीकरण एक में दोनों तरफ, दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, समीकरण एक में दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, तो बच्चों और बच्चियों ये इतना हो जाएगा। हाँ, दस से गुणा करेंगे तो ये इतना बन जाएगा, ये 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 दो होएगा। हाँ? क्यों भाई, यही तो हुआ ना। अब क्या करेंगे, समीकरण दो से समीकरण एक घटा देंगे। नीचे लिखो समीकरण, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेंगे, मल्टीप्लाइंग बाई टेन In equation number one, ये तो अधूरा है, multiplying by ten both side in equation number one, ठीक है। समझो वर्षा जी कमेंट आ रहा तुम्हारा, वर्षा यादव, ठीक है। तो बच्चों इसमें से हमें क्या करना है, घटाना है, समीकरण दो से समीकरण एक घटाना है। तो एक बार भाई चल जाए यार, मजबूरी में हम दोबारा इनको उतारेंगे। आ, रुको मैं स्याही भर देता हूँ थोड़ा और मस्त चले चटक मटक। यहाँ पे लिख लो समीकरण दो माइनस समीकरण एक, बीच में लिख लो। मार्कर में थोड़ा मैं इंक भर देता हूँ, कोई इसका उत्तर बताए सबसे पहले तो हम जान जाएं कि बहादुर है वो। सूरज श्रीवास्तव, जेके गेमिंग, अवधेश। देखो भैया सभी बच्चे क्लास को लाइक जरूर करो, ये हम बोलें बार बार बीच बीच, ये बहुत शर्म की बात है, हाँ अच्छा नहीं लगता, मज़ा नहीं आती है। आप लोग समझो, क्लास का टाइम शाम को सात बजे से रात आठ बजे तक, शाम को सात से रात आठ बजे तक, कभी कभी थोड़ा लेट भी हो जाता है तो थोड़ा इंतज़ार कर लिया करो, वैसे भी बहुत इंतज़ार करते हो ज़िंदगी में, हाँ मेरा भी कर लिया करो भाई कोई। देखो समझो, तो ये x इक्वल आपका ये हो जाएगा जो भी था समीकरण एक में, फोर है, सबसे पहले फोर है थोड़ी था, तो जैसे गोबर लीप उठा भाई, ये लो zero point four seven seven dot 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 एक। अब इन दोनों को हम घटाएंगे, लेकिन जो आएगा उसको तुमको न बताएंगे, उसको ऊपर लिखेंगे। इतना स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं मिटा रहा हूँ, जल्दी करो, इतना स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा रहा हूँ। चलो हो गया। अब मैं सिर्फ क्वेश्चन मिटाया हूँ और जो माना था वो मिटाया हूँ बस, और कुछ ना मिटाया हूँ। छापते चलो फटाफट। तो बच्चों बहुत ही प्यार से समझो, ganit बहुत आसान है। जो इसमें हमारे छात्र भूल चूक से जुड़े हैं, जिनको ganit बिल्कुल नहीं आती है, वो बिल्कुल जीरो लेवल से PVR study application में पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलो बच्चा घटा लो बबुआ, ये हो जाएगा आपका नाइन एक्स, इधर घटाओगे तो फोर पॉइंट थ्री आएगा, बस इतना ही आएगा, यक्स बराबर four point three upon nine आएगा, हाँ ठीक है। तो बच्चा हो बाबू हो, इनको हम यक्स बराबर तिरालीस बटा नब्बे लिख सकते हैं। इसमें किसी को कोई परेशानी आपत्ति नहीं ना? तेज सिंह आया समझ में?
मनोज सिंह बेटा जितना सारा इमोजी या फिर कुछ और कूड़ा कचरा लगाओगे उतना आपका नाम हम नहीं बोलेंगे। हाँ, सिंपल वर्ड में अगर लिखोगे जो अपनी बात तो हमारे नज़र में आएगा तो बोलेंगे। कुछ लोग सोचते हैं ढेर सारा इमोजी लगा दो, ढेर सारा कूड़ा कचरा उसी में गंदगी भर के भेज दो तो हमारा नाम ज़रूर बोलेंगे। उनको हम बोलते नहीं, बस बर्दाश्त करते हैं, खून ही खोलता उनको देख के, बस बाहर नहीं निकलता, हम उतना थाम लेते हैं अंदर से। हो गया। इसका थर्ड वाला जो है इसको तो हमें लगता है कि तुम लोग कर लोगे, थर्ड वाला कर लोगे कि नहीं? एक चीज़ और समझ लो, संडे को क्लास नहीं होती, रविवार को भी अगर होगी तो हम बताएंगे। रविवार को हम टेस्ट लेंगे और पटक पटक के मारेंगे बहुत, इतना जान लो, या तो जितना पढ़ाएं उतना पढ़े रहना, ठीक ना। रविवार को टेस्ट लेंगे, वैसे टेस्ट तो सैटरडे को होता है, रविवार को नौ बजे बातचीत होती है क्योंकि आपका कोर्स अपडेट किया जाता है, ठीक है। तो हर सैटरडे को टेस्ट होगा और जितना पढ़ाए रहेंगे उतना का नोट्स बना के और अच्छे से पढ़ के तब आओगे। ऐसा नहीं कि बस यूट्यूब पे तुम वीडियो देख ले रहे हो, वीडियो ही देखने से नहीं काम बनने वाला है, ईमानदारी से पढ़ना होगा। कौन कौन टेस्ट देगा बताओ? सभी दोगे ना, पहले पढ़ लो तब ना। चलो अगला, अगला देखो समझो तो प्यारे बच्चों, इसमें जो एक और है तिसरकना का कहा बाय सूखा तो है ना, फनी वीडियो zero point zero zero one ये है, इसमें तीनों के ऊपर बार लगा है। अब इसकी कहानी समझो कैसे क्या, देखो यहाँ पे समझो बच्चों, इसमें तीन अंक पे बार लगा है। क्या है? तीन अंक पर बार लगा है। इसका मतलब जानते हो क्या है? इसका मतलब ये है भैया, इसका मतलब ये है बाबू कि ये इतना है, ये इतना है, ये बहुत कलाबाज है ऐसे, यानी ये zero zero one zero zero one zero zero one zero zero one repeat हो रहा है बार बार and again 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 again, ये रिपीट हो रहा है, ठीक है, इतना सही है। अब देखो आगे समझो, उसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ लिखेंगे माना, माना यक्स बराबर, इसको क्या करेंगे, यक्स के बराबर मान लेंगे, इतना ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, तीन अंक पर बार लगा है, मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था, अगर एक अंक पर बार लगा रहेगा तो दस से दोनों तरफ गुणा करोगे, दो अंक पर लगा रहेगा तो सौ से, तीन पर लगा रहेगा तो एक हज़ार से गुणा करोगे। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे लिखो, समीकरण एक में दोनों तरफ, समीकरण एक में दोनों तरफ एक हज़ार से गुणा करने पर, एक हज़ार से गुणा करने पर, लिख लो, मैं नहीं लिखूंगा, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें, multiplying by one thousand both side in equation number one. तो चलो इसमें एक हज़ार से गुणा करेंगे, वन थाउजेंड एक्स, इधर क्या आएगा भैया, वन आएगा बबुआ, इधर क्या हो जाएगा, सब जीरो जीरो हो जाएगा जो भी रहेगा अपना, हम्म, zero zero one zero zero one dot dot dot. अब ये बन गया आपका समीकरण नंबर दो। अब लिखो समीकरण दो माइनस समीकरण एक, subtract equation number first minus, sorry subtracting equation number second minus one, ठीक है। देखो तो घटा लो भैया, एक हज़ार यक्स बराबर आ, ये आपका जो भी लिखा है इसे लिख लो ऐसे ही, one point zero zero one zero zero one zero zero one. भाई फालतू कमेंट वाले को ब्लॉक करो, क्या कर रहे हो तुम लोग, हाँ फालतू कमेंट वालों को ब्लॉक करो, ये गलती से पैदा हो गए, इनकी दिक्कत नहीं है। चलो इनको आपस में घटाओगे नौ सौ निन्यानवे आएगा, ये एक आएगा, नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, नीचे दिख रहा है ना, चलो ठीक है देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, अभी मैं और दिखा दूंगा अच्छे से। 99 के साथ में ये ट्रिपल नाइन के साथ में यक्स भी आएगा, तो फाइनल में जो यक्स की वैल्यू आएगी बच्चों वन अपान ट्रिपल नाइन आएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आ, नीचे लो, मैं थोड़ा और नीचे तक दिखा देता हूँ। चलो क्लियर विजिबल हो रहा है, पूरा दिख रहा है ना। मनोज सिंह ठीक है, आकाश कुमार बेटा तुम पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, नहीं तो यहाँ से निकल लो, नहीं हम बहुत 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 गड़बड़ आदमी हैं, समझ रहे हो ना, सिर्फ पढ़ने वालों के लिए अच्छे हैं बस, बाकी तुम्हारे जैसे नालायक की यहाँ जगह नहीं होती हमारी क्लास में, झाड़ू वाड़ू भी लगाने लायक नहीं हो तुम, और आगे तुमसे कौन सी बात मैं बोलूँ, हुँ? तो निकल लो यहाँ से, तुम जल्दी निकल लो, पढ़ना है तो पढ़ लो। आर के रायल, तेज सिंह, आकाश, शंकर राज, ललित, चलो नरेश बेटा पढ़ लो, नहीं तो नंबर नहीं तुमको अभी हम बहुत अच्छा चीज़ दे देंगे और तुम लेके उसको बैठोगे।